स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम झारखंड का भूगोल, पर्यावरणीय मुद्दे एवं आपदा प्रबंधन से संबंधित क्वेश्चन और आंसर लेकर के आए हैं। इसमें देख लीजिए ये पांच टॉपिक इसमें कवर किए जाएंगे आज <laughs> Quick Revision में। यहाँ पे हम एमसीक्यू लेकर के नहीं आए हैं कि आपका मुझे टेस्ट लेना है, क्योंकि अब एग्जाम के बहुत कम समय बचे हैं, पाँच दिन में अब कुछ वैसा हो नहीं सकता है। और अगर हम एग्ज़ाम ले लें और कम नंबर आए तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है। तो हम आ, मेरा मकसद है कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल अब डाउन नहीं हो। आपने जितने भी हार्ड प्रैक्टिस सेट हो, जो भी प्रैक्टिस सेट हो, सब पहले करना चाहिए था। लास्ट टाइम में आपको केवल Quick Revision करना है, वही मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ। और ये पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट है। और इस जो यहाँ पे एग्ज़ाम चॉइस क्वेश्चन है <laughs> ये एक तरह का गेस क्वेश्चन है कि इससे आ सकती है। अगर इससे पाँच छः क्वेश्चन भी इस टॉपिक से आ जाए तो बहुत ज़्यादा होंगे ये हमारे लिए और <clears throat> फ़ायदेमंद भी होगा। तो बहुत फ़ायदेमंद भी हो सकता है ये टॉपिक आप लोगों के लिए अगर देख लेते हैं तो। अब जो है पीडीएफ जितना वगैरह था अब सब सेंड कर दिया गया है। अब आगे कोई भी पीडीएफ सेंड नहीं किया जाएगा। अब 19 तारीख तक ये वीडियो यहाँ पे बना करके समाप्त कर देंगे, ताकि अब आप लोग अच्छे से रिलैक्स हो सके, अच्छे से तैयारी कर सके, अपना जो भी रिवीजन और बचा हुआ है उसे देख ले। यहाँ पे आप लोग को मैं केवल वीडियो उपलब्ध करवा रहा हूँ, वीडियो के माध्यम से आपको क्वेश्चन आंसर उसका बताते जाऊंगा One Liner में। आप लोग को जो लगे कि हाँ जो जानते हैं उसे फिर स्किप करते जाइएगा, और जो नहीं जानते हैं अगर आपको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है तो आप नोट करके एक बार रिवीजन कर सकते हैं। अदरवाइज आप केवल इस वीडियो को देख लें और जो भी है याद कर ले, बोलकर जो मैं बोलता हूँ उसे आप सुनकर भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज ये पांच टॉपिक है, यहाँ से आपका करीब दस क्वेश्चन आने की संभावना है। तो अगर उसमें से पांच क्वेश्चन दस नंबर यहाँ से आते हैं, क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें से इस टॉपिक में से अगर मेरे वीडियो में से इस केवल एक वीडियो से अगर पांच क्वेश्चन भी आ जाए तो ये वीडियो हमारा सक्सेसफुल माना जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एग्जाम चॉइस क्वेश्चन ही है यहाँ पे बेस्ट। तो चलिए पहला बोल रहा है कि आपदा प्रबंधन अधिनियम कानून किस वर्ष बना, तो ये 2005 में बना था। सेकेंड नंबर जो इंपॉर्टेंट है कि आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब किया गया, तो ये 28 मई 2010 को किया गया। आपदा प्रबंधन के लिए एक अलग से पूरा उसका क्लास मैंने वीडियो बना दिया है, उससे आ, मैंने बताया था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर वो क्लास आपने हमारा नहीं देखा होगा तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग उसे भी देख सकते हैं। <coughs> नेक्स्ट है कि राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है, तो मुख्यमंत्री। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किसके द्वारा किया जाता है, तो ये राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, और इसका जो प्राधिकरण का जो अध्यक्ष होगा वो मुख्यमंत्री होगा।
नेक्स्ट है, राज्य आपदा रिस्पांस कोष में केंद्र एवं राज्य द्वारा धन विनिमय की हिस्सेदारी कितनी है? तो 75 is to twenty five, यानी कि केंद्र इसमें 75% राशि देगा और राज्य का इसमें 25% राशि देना होगा। नेक्स्ट आइए, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का प्रमुख कौन होता है? तो ये जिमा जिला समाहर्ता या फिर उपायुक्त ये होता है। नेक्स्ट बोल रहा है कि झारखंड के किस जिले में राज्य स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो ये रांची में किया जा रहा है। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जिले में जिला स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? यहाँ पे जिला स्तरीय, तो ये धनबाद, देवघर और जमशेदपुर में। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य में किस वर्ष वित्तीय सहायता आपदा प्रबंधन विभाग गठित किया गया? तो ये हो जाएगा वर्ष 2012 में। नेक्स्ट है, जेसेक यानी कि झारखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर का क्या कार्य है? तो इसका कार्य है कि आपदा के संदर्भ में महत्वपूर्ण सूचना प्रदान करना। नेक्स्ट है, भूकंप संबंधी आपदा के लिए झारखंड के किस संस्थान में शैक्षणिक एवं तकनीकी प्रशिक्षण की व्यवस्था है? तो ये हो जाएगा बीआईटी मेसरा रांची में। नेक्स्ट है, ये राज्य ग्रामीण विकास संस्थान एसआईआरडी स्थापित कहाँ किया गया है? तो ये भी रांची में। नेक्स्ट है, ये ट्रेनिंग नीड एनालिसिस कार्यक्रम के तहत आपदा पायलट कार्यक्रम का संचालन किन जिलों में किया गया? तो ये हो जाएगा रांची एवं धनबाद में। नेक्स्ट जो है ये इंपॉर्टेंट है, झारखंड में कितने जिले भूकंप जोन फोर में अंतर आते हैं? तो दो जिले हो जाएंगे, कौन कौन? तो गोड्डा एवं साहेबगंज। नेक्स्ट है, झारखंड के कितने जिले लाइटनिंग आपदा से प्रभावित हैं? यानी बिजली जो चमकती है और जो बिजली के व्यक्ति पे गिरती है जिससे व्यक्ति की मौत हो जाती है, तो कितने जिले प्रभावित है? तो ये हो जाएगा नौ जिले। नेक्स्ट है, लाइटनिंग आपदा से निपटने के लिए विशेष ट्रेनिंग मॉड्यूल किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया? तो ये हो जाएगा स्काइपा के द्वारा। नेक्स्ट बोला, झारखंड का सर्वाधिक सूखाग्रस्त जिला कौन सा है? ये याद रखिएगा, पलामू है। नेक्स्ट बोला, झारखंड का प्रसिद्ध कोयला खदान जो 1880 के दशक से आग लगने की समस्या से जूझ रहा है, तो ये है झरिया। नेक्स्ट बोला कि जलवायु परिवर्तन पर झारखंड राज्य एक्शन प्लान की घोषणा किस वर्ष की गई? तो ये हो जाएगा वर्ष 2014 में। नेक्स्ट आइए, बोला कि झारखंड राज्य का भूगर्भ जल भंडार है तो 500 मिलियन क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट आइए, बोला कि झारखंड का कौन सा जिला सर्वाधिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करता है? इंपॉर्टेंट है, तो ये हो जाएगा गिरिडीह। नेक्स्ट बोला, झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? तो ये हो जाएगा 30 सितंबर 2009 को, जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आइए, जेडा का गठन 2001 में किस उद्देश्य से किया गया था? तो जेडा का जो <clears throat> गठन किया गया था वो गैर परंपरागत ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। नेक्स्ट आइए, झारखंड में खनन पर्यावरण केंद्र स्थापित है, तो ये कहाँ स्थापित है? तो खनन पर्यावरण केंद्र स्थापित ये धनबाद में है। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो वर्ष 2001 ईस्वी में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आइए, झारखंड में सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण किस जिले में रिकॉर्ड किया गया? तो ये हो जाएगा धनबाद में। नेक्स्ट आइए, झारखंड की मिट्टी में किस किस सूक्ष्म पोषक तत्व का सर्वाधिक अभाव होता है? तो ये हो जाएगा फास्फोरस का। नेक्स्ट है, स्वर्ण रेखा नदी का प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? तो इसमें चावल मिल एवं मूरी एल्युमिनियम जो कारखाना है <clears throat> इसके कारण इसका प्रदूषण का ये मुख्य कारण है। बोला कि दामोदर नदी में पाया जाने वाला प्रमुख प्रदूषक कौन सा है? तो ये पोटेशियम है। <clears throat> नेक्स्ट बोला झारखंड में सर्वाधिक वायु प्रदूषक का स्थान है, तो ये हो जाएगा झरिया। नेक्स्ट है कि झारखंड में वायु प्रदूषण के कारण व्यक्ति के जीवन प्रत्याशा में औसत कितने वर्ष की कमी हुई है? तो ये हो जाएगा चार वर्ष। नेक्स्ट आइए, बोला कि वन बंधु योजना के तहत किस प्रखंड का चयन पायलट प्रखंड के रूप में हुआ है? तो ये हो जाएगा लिट्टीपाड़ा पाकुड़ का। नेक्स्ट है, जापान की कौन सी कंपनी कचड़े से बिजली उत्पादन में सहयोग करेगी? तो ये हो जाएगा हिताची। नेक्स्ट है, झारखंड में कंपा का गठन किस वर्ष किया गया था? तो ये हो जाएगा वर्ष 2009 में। नेक्स्ट बोल रहा है कि विश्व बैंक एवं राज्य सरकार की सहायता से किन जिलों में शहरी जल छाजन कार्यक्रम चलाया जा रहा है? तो ये हो जाएगा रांची और धनबाद में। नेक्स्ट है, झारखंड सरकार ने इको टूरिज्म नीति की घोषणा किस वर्ष की थी? तो ये हो जाएगा वर्ष 2015 में। नेक्स्ट है, झारखंड के हजारीबाग में विलुप्त गीदों की प्रजाति पाई जाती है, तो ये हो जाएगा जिप्स वेंगलेसिस और जिप्स इंडिकस में। ये सॉरी ये दो जो है प्रजाति ये विलुप्त गीदों की प्रजाति है। नेक्स्ट है कि अफ्रीकी मूल का वृक्ष कल्पतरु की संख्या झारखंड में कितनी है? तो कल्पतरु झारखंड में केवल इसका वृक्ष की संख्या जो है वो केवल नौ ही वृक्ष है। नेक्स्ट है, झारखंड में सर्वाधिक जैव विविधता किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये हो जाएगा पिठौरिया घाटी, नेतरहाट एवं सरंडा। नेक्स्ट है, झारखंड का अक्षांशीय स्थान क्या है? झारखंड का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो ये 21 डिग्री 58 मिनट अक्षांशीय पूछ रहा है तो 21 डिग्री 58 मिनट 10 सेकेंड से लेकर के 25 डिग्री 18 मिनट। और वहीं देशांतर विस्तार पूछेगा तो अट्ठा एटी थ्री डिग्री से लेके eighty three eighty three degree अट्ठारह मिनट फिफ्टी सेकेंड से लेकर के eighty seven degree fifty seven minute second यहाँ पे मिनट हो जाएगा तो eighty seven degree fifty seven minute तक।
और झारखंड का अगर कुल क्षेत्रफल पूछेगा तो 79,714 किलोमीटर स्क्वायर ये हो जाएगा, यानी कि उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है ये झारखंड भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो ये हो जाएगा 2.42 प्रतिशत। और झारखंड अगर पूछेगा कि बिहार के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भूभाग पर स्थित है, यानी कि जब <clears throat> बिहार को काट करके झारखंड बनाया गया तो कितने प्रतिशत पे झारखंड बना, तो ये बिहार का 46% भाग लिया गया था झारखंड बनाने में। <clears throat> नेक्स्ट आइए बोल रहा है कि झारखंड बिहार के, हाँ नेक्स्ट आइए क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का बृहत्तम एवं न्यूनतम जिला कौन सा है? तो ये दोनों याद रखिएगा। अगर बृहत्तम यानी सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला पूछेगा तो पश्चिमी सिंहभूम, और कम न्यूनतम न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला पूछेगा तो रामगढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट आइए झारखंड का एकमात्र जिला जिसकी सीमा तीन राज्यों यानी कि छत्तीसगढ़, बिहार, उत्तर प्रदेश से मिलती है, ये आप लोग याद रखिएगा, इसका आंसर गढ़वा होगा। नेक्स्ट आइए बिहार राज्य से झारखंड के कितने जिलों की सीमा जुड़ी हुई है? तो यहाँ पे 10 राज्य हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट है पूर्वी सिंहभूम जिले से किन राज्यों की सीमा जुड़ी हुई है? तो पूर्वी सिंहभूम से उड़ीसा और पश्चिम बंगाल जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट आइए राज्य में धारवाड़, कुडप्पा एवं विंध्यन समूह के चट्टानों का निर्माण किस काल में हुआ है? तो ये हो जाएगा प्री कैम्ब्रियन काल में। नेक्स्ट बोल रहा है कि झारखंड में पाट प्रदेश का निर्माण किस काल में हुआ था? तो ये हो जाएगा सेनोजोइक काल में। नेक्स्ट बोल रहा है कि झारखंड में पाया जाने वाला प्रमुख चट्टान समूह है, तो ये हो जाएगा आर्कियन यानी कि नीस और ग्रेनाइट। नेक्स्ट बोल रहा है कि झारखंड में लौह अयस्क की श्रृंखला किन चट्टानों में पाई जाती है? तो ये हो जाएगा धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। नेक्स्ट बोल रहा है झारखंड में विंध्यन क्रम चट्टानों का विस्तार पाया जाता है तो कहाँ? तो ये हो जाएगा गढ़वा जिला में। नेक्स्ट बोल रहा है झारखंड में विशाल कोयला भंडार किस चट्टानी सतह में पाई जाती है? तो ये हो जाएगा गोंडवाना चट्टान में। नेक्स्ट बोल रहा है राज्य में लेटेराइट मिट्टी एवं बॉक्साइट अयस्क का निर्माण किन चट्टानों के अपक्षयन का परिणाम है? तो ये हो जाएगा दक्का लावा चट्टान के अपक्षयन का ये परिणाम है। नेक्स्ट बोल रहा है रांची का पठार उत्तम उदाहरण माना जाता है तो किसका? तो ये हो जाएगा संप्राय मैदान का ये उत्तम उदाहरण माना जाता है रांची का पठार। नेक्स्ट है काटजाइट एवं डोलोमाइटिका किस क्रम की परतदार चट्टानें हैं? तो ये हो जाएगा विंध्यन क्रम की ये सब परतदार चट्टानें हैं, याद रखिएगा काटजाइटा और डोलोमाइटिका। नेक्स्ट है गोंडवाना क्रम की चट्टानें किस नदी के तलछट्टी के कारण का परिणाम है? तो ये हो जाएगा दामोदर नदी के तलछट्टी के कारण ये इसका परिणाम है। <clears throat> नेक्स्ट आइए बोला झारखंड की सबसे ऊंची चोटी सम्मेद शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो ये हो जाएगा, अगर मीटर में पूछेगा तो तेरह सौ पैंसठ मीटर और अगर फीट में पूछेगा तो चौवालीस सौ अठहत्तर फीट। नेक्स्ट बोला झारखंड में पाट प्रदेश जो रांची से पलामू तक विस्तृत है क्या कहलाता है? तो ये हो जाएगा पश्चिमी पठार। नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट है, जमीरा पाट एवं नेतरहाट पाट किस क्षेत्र के हिस्सा है? तो ये हो जाएगा पाट क्षेत्र के ये सब हिस्सा है। नेक्स्ट है रांची पठार और हजारीबाग पठार को अलग करने वाली नदी कौन है? तो ये हो जाएगा दामोदर नदी। नेक्स्ट है रांची पठार क्षेत्र में हुंडरू जोन्हा दसम जैसे जलप्रपात स्थित होने के कारण है, तो ये क्या कारण है? तो ये संप्राय मैदान का धीमा ढाल होना। नेक्स्ट बोला तसर रेशम तथा लाख के उत्पादन में झारखंड का स्थान है। तो याद रखिएगा तसर रेशम या फिर लाख पूछेगा, ये दोनों में पहला स्थान है झारखंड का। नेक्स्ट बोला झारखंड में स्थित एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बेतला राष्ट्रीय उद्यान है। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये लातेहार में है। नेक्स्ट आइए बेतला राष्ट्रीय उद्यान लातेहार प्रसिद्ध है तो किसके लिए? तो बाघ रिजर्व के लिए। तो ये आप लोग इंपॉर्टेंट रखिएगा बेतला से संबंधित। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान में बाघ गणना का कार्य कब किया गया? तो ये 1932 में किया गया था। नेक्स्ट आइए झारखंड में राष्ट्रीय स्तर का एकमात्र वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, कौन सा है? तो ये पलामू अभ्यारण्य है। और पूर्वी सिंहभूम का दलमा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है किसके लिए? तो ये हाथी के लिए। तो पूछता है दलमा अभ्यारण्य कहाँ है? तो पूर्वी सिंहभूम हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट आइए बोला कि झारखंड का सबसे गर्म स्थान है तो जमशेदपुर हो जाएगा। झारखंड में मानसून के प्रवेश की तिथि है कब मानी जाती है? तो 10 जून मानी जाती है। झारखंड में सर्वाधिक ठंड एवं वर्षा का स्थान कौन सा है? तो ये नेतरहाट हो जाएगा। नेक्स्ट है झारखंड में औसत वार्षिक वर्षा दर 140 सेंटीमीटर है, याद रखिएगा। झारखंड को कितने जलवायु प्रदेश में विभक्त किया जाता है? तो यहाँ पे 7 जलवायु प्रदेश हो जाएगा। झारखंड का वृष्टि छाया प्रदेश के नाम से जाना जाता है, तो ये कौन है? तो ये पलामू है। नेक्स्ट बोल रहा है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान एनआईडीएम के अनुसार झारखंड में कितने जलवायु प्रदेश में विभाजित है? तो इसके अनुसार 3 हो जाएगा। झारखंड में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी, याद रखिएगा ये लाल मिट्टी हो जाएगा इसका सही आंसर। निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड की मिट्टी है तो ये एक अपशिष्ट प्रकार की मिट्टी है। नेक्स्ट है झारखंड में वर्षा के जल से होने वाले मृदा अपरदन को क्या कहते हैं? तो ये याद रखिएगा चादरी इसको कहते हैं। तो चादरी कहीं शब्द मिले तो इसे आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा।
नेक्स्ट है गिरिडीह स्थित पारसनाथ पहाड़ी किस पठारी प्रदेश का हिस्सा है? तो ये हो जाएगा बाह्य छोटा नागपुर का। नेक्स्ट बोला कि छतरपुर मैदान तथा गढ़वा उच्च भूमि किस प्रादेशिक उच्चावच के हिस्से हैं? तो ये हो जाएगा उत्तरी बाह्य पठार के। नेक्स्ट है रांची पठार का उत्तरी हिस्सा किस नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा मोरवान प्रदेश के नाम से। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है, उत्तरी दामोदर एवं दक्षिणी दामोदर नदी घाटी का विभाजन करने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो ये कंटूर रेखा कहलाती है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है ये राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में स्थित नुकीली पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा टोंगरी एवं डोंगरी। नेक्स्ट है चाईबासा मैदान के पश्चिम क्षेत्र में किन वनों का विस्तार पाया जाता है? तो ये हो जाएगा सारंडा वन का विस्तार पाया जाता है। नेक्स्ट है ये दालभूम, दलमा, सारंडा, पोराहाट किस मैदानी उच्चावच क्षेत्र में स्थित है? तो ये हो जाएगा चाईबासा मैदान के क्षेत्र में। नेक्स्ट बोला है झारखंड की नदियों की प्रकृति क्या है? तो इसका प्रायद्वीपीय प्रकृति होता है। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात तो बूढ़ा घाघ जो कि 446 फीट ऊंचा है। और हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर है? तो हुंडरू जलप्रपात आपका स्वर्ण नदी पर है। और राढ़ू नदी पर स्थित जोन्हा जलप्रपात का नवीनतम नाम क्या है? तो इसका नवीनतम नाम हो जाएगा गौतम धारा। और ये किस पे है? तो राढ़ू नदी पर। नेक्स्ट दसम जलप्रपात स्थित है तो ये किस नदी पर? तो कांची नदी पर रांची में है। घाघरा नदी पर स्थित हेपाद स्थित है गुमला में। नेक्स्ट है हिरनी जलप्रपात, याद रखिएगा हिरनी जलप्रपात किस जिले में है? तो पश्चिम सिंहभूम में है। नेक्स्ट बोला कि बलचौरा सुखलदरी जलप्रपात स्थित है तो ये हो जाएगा गढ़वा में। नेक्स्ट बोला है कि मोती झरा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये हो जाएगा अजय नदी पर। नेक्स्ट बोला हजारीबाग स्थित सूरज कुंड जलप्रपात का अधिकतम तापमान क्या है? तो ये एक माइनस एटी एट डिग्री, सॉरी अधिकतम तापमान बोला तो ये 88 डिग्री प्लस सेंटीग्रेड है, यानी कि उन 190 फ़ारेनहाइट के आसपास होता है। तो 88 डिग्री जो सेंटीग्रेड है वो आप लोग जान जाते होंगे क्योंकि कितना तेज है हमारा जो बॉडी रहता है वो स्टेबल 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक बोलते हैं, रूम टेम्परेचर रहता है। सोचिए कि और ये 88 डिग्री कितना ज़्यादा है। नेक्स्ट बोला हजारीबाग स्थित, सॉरी नेक्स्ट है।
कि ततलोई तथा रानी बहल गर्म कुंड स्थित है, कहाँ है? तो ये दुमका में है। नेक्स्ट है हजारीबाग स्थित टाइगर गर्म कुंड किस नदी पर स्थित है? तो ये बराकर नदी हो जाएगा। नेक्स्ट है झारखंड के जलवायु को प्रभावित करने वाली प्रमुख तत्व क्या है? तो इसके प्रमुख तत्व हो जाएंगे ऊंचाई, अक्षांश और समुद्र तल से दूरी। तो ये तीन चीज आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट बोला कि गर्मी के महीने में काल बैसाखी के प्रभाव से होने वाले तड़ित झंझायुक्त वर्षा को क्या कहा जाता है? तो इसे नॉर्वेस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट है ये भा, भा, कुल भारतीय वनों का कितना प्रतिशत झारखंड में स्थित है? तो कुल भारतीय वनों का 3.4% वन जो है वो झारखंड में स्थित हैं। नेक्स्ट बोला झारखंड में झारखंड के कितना प्रतिशत क्षेत्र पर वन आच्छादित है? तो ये हो जाएगा 29.62% पर। नेक्स्ट है ये बोल रहा है कि झारखंड का सर्वाधिक एवं न्यूनतम क्रमशः वन आच्छादित जिले, तो सर्वाधिक पूछेगा तो पश्चिम सिंहभूम और कम पूछेगा तो जमताड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट है झारखंड में प्रतिशत के दृष्टिकोण से सर्वाधिक वन पाए जाते हैं, तो प्रतिशत की दृष्टि से लातेहार, और ऐसे वन प्रदेश पूछेगा तो पश्चिमी सिंहभूम। नेक्स्ट है ये झारखंड में प्रतिशत के दृष्टिकोण से न्यूनतम वन पाए जाते हैं, तो ये जमताड़ा में हो जाएगा। नेक्स्ट है ये पारिस्थितिकी संतुलन के लिए कितना प्रतिशत भूभाग पर वन का विस्तार होना चाहिए? तो ये 33% भाग पर वन का विका, विकास होना चाहिए। नेक्स्ट है ये झारखंड के किस क्षेत्र में सर्वाधिक अवर्गीकृत वन का विस्तार है? तो ये हो जाएगा साहेबगंज। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट बोला झारखंड के कितना प्रतिशत भूभाग पर अति सघन वन क्षेत्र पाया जाता है? तो 3.27% पर। नेक्स्ट है पर्णपाती वनों का राजा किस वृक्ष को कहते हैं? तो ये याद रखिएगा साल को, ठीक है। और राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं? तो ये 2.66% पर। नेक्स्ट बोला कि झारखंड का राजकीय वृक्ष क्या है? तो रस ये सरई या सखुआ है। <laughs> तो कभी सरई दे देगा या कभी सखुआ, ठीक है, तो आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा। नेक्स्ट है साल वृक्ष को स्थानीय भाषा में कहते हैं, तो ये साल वृक्ष को स्थानीय भाषा में, एक मिनट एक मिनट थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे बोला कि झारखंड का राजकीय वृक्ष है, तो झारखंड का राष्ट्रीय वृक्ष साल हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा साल। और साल वृक्ष को स्थानीय भाषा में सरई या सखुआ कहते हैं, तो साल, सरई या सखुआ एक ही वृक्ष का नाम है जो कि झारखंड का राजकीय वृक्ष है।
नेक्स्ट बोल रहा है झारखंड के दो प्रमुख वृक्ष जिनका उपयोग फर्नीचर के लिए किया जाता है, शीशम एवं सागवान का। नेक्स्ट है किस वृक्ष का प्रयोग पेटी निर्माण में किया जाता है? तो ये हो जाएगा सेमल का, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है कि कागज उद्योग में उपयोग होने वाला वन उत्पाद कहाँ क्या है? तो बांस है। नेक्स्ट है झारखंड के लाख के उत्पादन में किस कीड़े का प्रयोग किया जाता है? तो ये आप लोग बहुत लोग जानते होंगे, जो नहीं जानते वो जान जा लखबखा, लखबग इसको कहते हैं, कोई कोई लखबगा भी कहता है। तो लखबग इसका इस्तेमाल किया जाता है लाख के उत्पादन के लिए। नेक्स्ट आइए बोरा कि झारखंड में लाख उत्पादन के लिए, हाँ लाख उत्पादन के लिए किस वृक्ष का उपयोग किया जाता है? तो लाख उत्पादन के लिए कुसुम, बेर और पलाश का पेड़ यूज किया जाता है। और इसमें किस कीड़े का प्रयोग किया जाता है? तो लखबग का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है झारखंड में उत्पादित होने वाला सर्वाधिक लाख की प्रजाति क्या है? तो ये हो जाएगा बैसाखी लाख। नेक्स्ट बोला बीड़ी निर्माण में किस वन उत्पाद का उपयोग होता है? तो ये हो जाएगा केंदुआ पत्ता का। नेक्स्ट है ये तसर रेशम का उत्पादन किन वृक्षों पर किया जाता है? तो ये हो जाएगा अर्जुन, अर्जुन आसन और सहतूत के पत्तों पर, मतलब वृक्षों पर। नेक्स्ट है झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? तो ये हो जाएगा दामोदर नदी। नेक्स्ट है दामोदर का उद्गम स्थल, तो दामोदर का उद्गम स्थल हो जाएगा आपका टोरी छोटा नागपुर क्षेत्र। नेक्स्ट है ये बोला कि गुमरो और एरो किसकी सहायक नदी है? तो ये हो जाएगा ब्राह्मणी की ये सहायक नदी है। नेक्स्ट है झारखंड की सबसे बड़ी एवं लंबी नदी कौन है? तो ये हो जाएगा दामोदर नदी। नेक्स्ट है झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है, गिरती है, तो ये स्वर्ण रेखा नदी हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। झारखंड की एकमात्र नदी जो कि स्वर्ण रेखा है, ये स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट है स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम स्थल, तो ये हो जाएगा नगड़ी रांची से इसका उद्गम होता है। नेक्स्ट है झारखंड और उड़ीसा के बीच सीमा निर्धारण में सहायक नदी कौन सी है? तो ये हो जाएगा खरकई नदी। नेक्स्ट बोला कि दक्षिण कोयल नदी का उद्गम स्थल है, तो दक्षिण कोयल नदी का उद्गम स्थल नगड़ी रांची है। नेक्स्ट बोला झारखंड के किन नदियों का मुहाना हुगली से संबंधित है? तो ये हो जाएगा दामोदर, मयूराक्षी और ब्राह्मणी नदी। नेक्स्ट बोला झारखंड में निकलने वाले वो प्रमुख नदियां जो अपने विलय गंगा में करती है, तो ये हो जाएगा सोन, पुनपुन और सकरी। तो सोन, पुनपुन और सकरी ये याद रखिएगा। नेक्स्ट बोल रहा है झारखंड के किस नदी को बंगाल का शोक कहते हैं? तो दामोदर को। झारखंड के साहिबगंज में किस नदी पर टर्मिनल बनाया गया है? तो ये हो जाएगा गंगा नदी पर। साहिबगंज के किस नदी पर? तो साहिबगंज के गंगा नदी पर।
नेक्स्ट बोला झारखंड के अधिकांश नदियों द्वारा नतिलम जलप्रपात एवं विसर्प निर्माण के कारण है, तो क्या कारण है इसके? तो नदियों द्वारा ढाल का अनुसरण करना। नेक्स्ट है झारखंड में कुल कितने नदी बेसिन स्थित है? तो ये हो जाएगा आठ। नेक्स्ट बोला झारखंड की किस नदी को हिरण्यवाह कहा जाता है? तो ये हो जाएगा सोन नदी को। तो ये आप लोग याद रखिएगा, हिरण्यवाह किसको कहा जाता है? तो सोन नदी को। नेक्स्ट है ये दरधा और भोरहर किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये हो जाएगा पुनपुन नदी की दरहर और भोरहर ये सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट है झारखंड की कौन सी नदी मार्ग बदलने हेतु प्रसिद्ध है? तो ये यहाँ पे दिया गया है सकरी नदी। नेक्स्ट वाला झारखंड से निकलने वाली प्रसिद्ध नदी तो श्राद्ध एवं पिंड पिंडदान के लिए प्रसिद्ध है, तो ये हो जाएगा फल्गु नदी। नेक्स्ट बोला औरंगा और अमानत किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये हो जाएगा उत्तरी कोयल। और बूढ़ा घाट जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो बूढ़ा उत्तरी कोयल पे, तो ये बूढ़ा घाट वाला इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पत्थरों और जयंती किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये हो जाएगा अजय की। और मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल याद रखिएगा कहाँ है? तो त्रिकूट पहाड़ी देवघर में है मयूराक्षी मंदिर का उद्गम स्थल। तो इस तरह से करके ये पूरा गेस क्वेश्चन हमने करवा दिया है। उम्मीद है कि आप लोग को ये अच्छा लगा होगा। और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि कोई भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। और यहाँ पे एक चीज़ है कि इस वीडियो के सेक्शन में पूरा बहुत सारे टेस्ट का और बहुत सारा क्लास का यहाँ पे सेंड कर दिया जाएगा लिंक, आप लोग उसे एक एक करके देख सकते हैं और अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।